राउज आई इस कोचिंग के बेस्मेंट पे जो हादसा हुआ उसके बाद जिस कार चालक को पुलीस ने गिरफतार किया उनकी पतनी सीमा हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहला सवाल तो मेरा आप से यह है कि पुलीस ने जब आपको इंटिमिट किया होगा जो भी सारी प्रोसीडिंग्स हुई है उनके बारे में क्या चार्जिस उन पर लगाए गए हैं और किस तरह से इस प्रोसीजर को अगे ले जाए जा रहा है पुलीस संदे को शाम को पांच से छे बजे के बीच में कभी घर आये एक्तम से हम शॉक्त थे विकाज हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहते हैं और उन्होंने बोला कि यह वीडियो में आपका गाड़ी आया है और हमें आपका स्टेट्मेंट लेना है सिंस यू वर दैर दे सीम हमें इस स्टेट्मेंट लेना है और उसके लिए आपको पुलीस स्टेशन चलना होगा गाड़ी के साथ सो वो गये पुलीस स्टेशन और वीस मिनित में उनका कॉल आया मेरे फादे इनलो को और उनको बोला कि उनका अरेस्ट हो रहा है हमें बागते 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 पुलीस स्टेशन पहुचे और बहुत टाइम तक हमें पता भी नहीं जल रहा था क्या अरेस्ट हो रहा है क्या चार्जस हैं कॉंसे स्टेशन लगा रहा है हमें लगा कॉंसल ने बहुत रिक्वेस्ट भी कि ये फिर का कॉपी मिलने के लिए लेकिन उनको फिर का कॉपी नेक्स दे कौॉट्रूम में धिया गया है जब जा रहे थे वो गाड़ी लेकर जो विड़ा है। विडियो में दिख रहा है। मतलब क्योंकि वहां पर पानी भरावा तो जाहिर सी बात है। लोगों की मन में भी जो विडियो देखना है ये सवाल आ रहा है कि क्या जरूरत थी उस पानी में जाने की कुछ काम था जिसको लेकर वो गए थे। आप दिल्ली में रहती हैं। आपको लगता है कि वो बारिश में डेली में गाड़ी चलाना मजे का बात होता है। आपको लगता है नोबडी इंजॉइस ड्राइविंग इन दे रेन इन डेली। अगर बारिश हो रही है लोग प्रेफर करते हैं कि हम घर पे बैठके चाहे पकोड़े खाएं। बाहर कौन जाएगा ट्राफिक में भसेगा। वाटर लॉगिंग जगे जगे पे वाटर लॉगिंग होती है और बहुत सालों से हो रही है। यह आज की बात नहीं है। हर जगे होती है डेली में वाटर लॉगिंग। वो यहां पे दो इंडिविज्वल्स आए थे वो बारिश एकदम से शुरू होगे वो बस निकलने वाले थे अपने घर जाने के लिए। बारिश एकदम से शुरू ही और बहुत तेज बारिश आई एकदम से तो उनके फादर ने उनसे बोला कि इनको मेट्रो स्टेशन तक पास में ही है वहां पे छोड़के आ जाओ। वो गाड़ी उन्होंने निकाला उनको बैठाया और वो मेट्रो स्टेशन तक छोड़ने गए थे। वो मजे के लिए नहीं गए थे बारिश में। वो मेट्रो स्टेशन से छोड़के फिर वापस घार आये और उसी के बीच में ये हुआ कि एकदम से उनकी गाड़ी वो बिफॉर एकदम से उनकी गाड़ी वो पहले उन्होंने देखा कि गाड़ी का पानी थोड़ा है। वो काफस तक उसके पानी था तो उन्होंने का या अत्ने में तो निकल जाएगी गाड़ी। जैसे ही उन्होंने टरन लिया एकदम से पानी गश्ट इन वो बोनट तक आया था। अब बोनट तक किसी का पानी आ जाए तो एनी नॉर्मल परसन विल और वन देखा था तो आप बैक नहीं कर सकते अपनी गाड़ी को। आप सिर्फ आगे ही चला सकते हैं गाड़ी। तो उन्होंने भी वही किया, उन्होंने कोई राश ट्राइविंग ने किया, वो दीरे दीरे या आगे बढ़ा। लेकिन, I don't know why the police is saying कि राश ट्राइविंग है, speeding है, what is speeding, what is the definition of speeding for them, 15, 10, 15 km an hour is speeding for them, उससे दीरे में क्या 5 km पे गाड़ी निकलती वहां से, वो स्टॉल हो जाती, पानी रेडियेटर में गुसा हो, वहीं रुपती और पानी और उपर भरता और अंदर आता। क्या ये समझा जाए कि वो उस वक्त एक situation में वो वहां पर फस गये तो अब इसको क्या scape goat की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है। I, you'll know, I mean you were also seeing the case progress and आप, you'll… आपकी तरफ से क्या action होगा? हम, we'll fight it and उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है, तो हम बिलकुल तयार हैं, हम केस लड़ेंगे and कुछ, hopefully, उनको बेल मिलेगी, जल्दी, he'll come home and we trust the judiciary. आपकाम से बात करने के लिए, तो दिखे, आप Seema जी को सुन रहे थे, जिन चालक को गिरफतार किया गया, उनकी पतनी है, और उनका कैना है कि उस वक्त जब मनो जा रहे थे, जिस दिन यहादसा हुआ, वो काम से जा रहे थे और आगे जो भी लीगल फाइट होगी इस पूरे मामले को लेकर, उसे वो लड़ेंगे और जुडिशल सिस्टम में उन्हें भरोसा है. क्यामरपसन रवीश पांडे के साथ मैरिया जातुशकरन, ABP News, दिल्ली.